आज जह हम आए हैं सोंदा गाओं यह मोदिनगर के पास पड़ता है यहां पर आम आपको दिखाएंगे कोलू जहाँ पर गुर्ड़ बनता है यह देख सकते हो आप एक सामने हमारे कोलू है जिस कोलू पर हम आए है वह यहां पर है यह देखिए तो यहां पर आपको दिखाएंगे कि गुर कैसे बनता है जो ताजा गुड होता है उसको अनुकर कैसे बनाते हैं यह लोग मुम्ताज जी है यह किस जग पर कोलु पड़ते हैं सॉंदा मौदिनेगर में है यह जो आपने बनाई कहा है घुड़ की फेड़ी बलते हो बिल्कुल ताजि-थाजि-जड़ी बनाई है यह तो यह देखान्न के कहलू है जहाँ जगा पर यह बना याप ने फम नहीं क lui आप नी कि आप पने के तीन पर यह कैसे मतला काम करत едım इस पहले कड़ा इस टार्ट क्या होता है मैं इस पहले कि अब साफ करने के बाद जो रस निकल के जाता है उसे साफ करने के बाद वहां पर उसमें जमाते है जो आपने पत्थर की पराथ बनाई हूए यह रइगे इस तरीक से गोड़ बनाते हैं अभी अमें इस ताजा ताजा गोड़ की एक बेली लगवाई थी तो हम इसको खाएं यह बिल्कुल ताजा ताजा है रखताव अभी विल्कुल सही और अब ह Technical 19 इनका सोंदे गाउं मेरा अगरह अनुरोध है कि यह इतना ट्रेस्टी गुड़ है इधर चाहे आपको आना हो तो यहां सोंदे गाउं जरूर आए और इनके जहां यह गुड़ बनता है इसके विजिट करें गुड़ खाएं गुड़ लेके जाएं क्योंकि यह बहुत पॉस् जन्जे जिन्होंने अभी बताया गुड़ की खास्यत क्या है तो एक छोटी आउटिंग भी हो सकती है दिली के बहुत ही नियरवाय है ज्यादा दूर भी नहीं है दिली से तक क्रिवन 25 किलोमेटर दूर ही है तो आप आईए सोंदा गाउं इंजोई कीजियर गुड़ थैं